हेलो मित्रों, आज हम अपने Pharma Path चैनल पे देखने वाले हैं एक न्यू और मेडिसिन के बारे में। तो इसमें आज हम देखेंगे नियोस्प्रिन एंटीबायोटिक पाउडर के बारे में कि इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, प्राइस क्या है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, है हमारे बॉडी पे, और इसका बेसिकली किस किस जगह पे यूज़ किया जाता है और इसको और किन किन नामों से जाना जाता है, इन सब के बारे में देखेंगे कि Neosporin Powder कितना लाभकारी है, जो इसको कहाँ पे यूज़ करते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से ए, मैं आपको बताऊंगा कि इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है। बेसिकली ये नॉलेज पर्पस वीडियो है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे ए Neosporin Powder जो कि इसका जे एस के फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है, है इसका ब्रांड नेम है नियोस्प्रिन। इसमें neomycin, polymyxin B sulphate and biotic bactericidin zinc powder रहता है। तो इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, इसी प्रकार से आप रेपर देख पा रहे होंगे। इसको और नामों से जैसे घोड़ा छाप पाउडर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे घोड़ा छपा हुआ है, इसको घोड़ा छाप पाउडर के नाम से जाना जाता है। तो चलिए देख लेते हैं इसका बेसिकली यूज़ कहाँ पे किया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आपको हम बताएंगे कि Neosporin powder is a medicated contain combination three different antibiotics, जिसमें थ्री जो है डिफरेंट एंटीबायोटिक होता है, जिसमें नियोमाइसिन फर्स्टली होता है, पॉलीमाइक्सिन जो होता है बी ये होता है, and bacteriocin, sorry friend bacitracin, bacitracin होता है इसमें जो है थर्ड, इसमें जो कंटेंट मटेरियल होता है जिसका हम यूज़ करते हैं medicated use treat to bacterial in skin infection के लिए करते हैं और प्रिवेंट करते हैं इन्फेक्शन और वाउंड को, ओ कट बर्न सर्जिकल वाउंड, इस प्रकार के वाउंड को ट्रीट करने के लिए करते हैं। जैसे कि आप देखते होंगे जो न्यू बर्न बेबी होता है, जो नया बच्चा पैदा होता है उसके नाभिक को कटिंग कर देती हैं एनएम वगैरह जो कटिंग करते हैं उस पर भी इसका ही ही यूज़ किया जाता है, जो कि Neosporin Powder होता है, जो कि आपको घाव इन्फेक्शन से बचाता है। जैसे कि किसी प्रकार का घाव भी हो, आपके पैरों में कहीं कट लग जाए, कहीं बॉडी पार्ट में कहीं भी कट लग जाए या बर्न जल जाए या सर्जिकल वाउंड या किसी प्रकार से टाँका स्टिचिंग हुआ हो, उस केसेस में हम जो इन्फेक्शन या सड़न ना हो उस केसेस में हम इसी का यूज़ करते हैं, Neosporin Powder का ही यूज़ करते हैं। ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है इसको यूज़ करना, और स्किन अल्सर के रूप में भी इसका यूज़ करते हैं। तो इसी प्रकार से इसका जो है हम यूज़ करते हैं, जो कि Neosporin Powder होता है दस ग्राम का। इसका प्राइस देख लेते हैं। Neosporin एंटीबायोटिक पाउडर जो दस ग्राम का होता है, जैसे कि बाउंड वाउंड केयर के लिए होता है, घावों को वो प्रिवेंट करने के लिए होता है। इसका एमआरपी आपको करंट टाइम में अगर आप बात कर रहे हैं, जिस समय ये वीडियो बन रही है उस समय का ये एमआरपी हम बता रहे हैं आपको 94.55, लगभग के पंचानवे रुपये आपको ये डिस्पेंसरी या मेडिकल स्टोर से आपको मिल पाएगा। तो ये नॉलेज पर्पस वीडियो है जो कि हम नॉलेज रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं। अगर ये इसका यूज़ करना हो तो आपके अपने फिजिशियन या डॉक्टर से कंसल्ट करके ज़रूर ही यूज़ करें। और इसका साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका साइड इफ़ेक्ट कहाँ पे किया जाता है। बेसिकली साइड इफ़ेक्ट जो है एबनॉर्मल सेंसेशन ने इन the आई और the increase the production of the tear, abnormal skin sensation, abnormality of blood cells, abnormality eye sensation, ये सब जो हैं इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं। जैसे कि आपके आँखें जो हैं थोड़ा उसमें सेंसेशन फीलिंग होने लगता है, और स्किन जो होता है उसमें भी कुछ प्रकार का ऐसे सेंसेशन या झंझनाहट टाइप स्किन में दिखने लगता है, और ब्लड सेल्स वगैरह जो है एबनॉर्मेलिटीज़ हो जाती हैं और एबनॉर्मल आई सेंसेशन होने लगता है। इसमें साल्ट जो रहते हैं, जैसे कि हमने ऊपर भी बात किया, बेसिट्रासिन और नियोमाइसिन और पॉलीमाइसिन बी, पॉलीमाइक्सिन बी, ये इन्वॉल्व होते हैं Neosporin Powder में, जो कि डस्टिंग पाउडर होता है। इसका जो है वाउंड केयर के लिए यूज़ किया जाता है, जो कि घाव को भरने के लिए किसी भी प्रकार का बैक्टीरियल हो या फिर कट लग जाए या चीरा लग जाए या फिर स्टिचिंग हुआ हो, उस केसेस में हम इसका यूज़ करते हैं। तो ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे सपोर्ट कीजिए, ताकि हम इसी प्रकार से अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से आपको और एक नई से नई जानकारी अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से आप तक लाते रहें। Thank you friend.